Hello friends, welcome to FoodFestwithfamilyandfriends. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Crunchy Vanilla Roll की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रंची हैं और इन्हें कुछ इंग्रेडिएंट से ही हम घर पर 10 मिनट में आसानी से बना सकते हैं। तो देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, जिससे कि आप मेरी आने वाली नई रेसिपीज़ को भी देख सकें। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है हाफ कप मैदा, one third cup cornflour, one third cup पिसी हुई चीनी और वन थर्ड कप राइस फ्लावर। फिर मैंने इसमें दो चुटकी नमक ऐड किया है और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें ऐड किया है वन एग, ये इसमें मिल्क ऐड किया है और अब इसमें one fourth teaspoon vanilla essence add करेंगे और थोड़ा-थोड़ा मिल्क ऐड करके इसका थिक घोल बना लेंगे। मिल्क हंड्रेड एम एल के लगभग यूज़ किया है, ये थोड़ा कम या ज़्यादा भी हो सकता है। ये देखिए घोल की थिकनेस इस तरह से होनी चाहिए। फिर हमें एक कोन चाहिए, आप चाहें तो रेडीमेड कोन यूज़ कर सकते हैं, पर इसका एक ऑप्शन ये भी है। मैंने यहाँ खाली मिल्क का पैकेट लिया है और इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है और एक साइड से इस तरह से थोड़ा ज़्यादा कट लगा लिया है। और अब इसमें हमें अपना घोल फिल करना है। आराम से और केयरफुली फिल करेंगे जिससे कि ये फैले ना। और अब इसे बंद करने के लिए पतला वाला रबर बैंड भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर ये क्लिप लिया है और इससे इसे बंद कर दिया है। और ये देखिए हमारा कोन तैयार है। और फिर कैंची से इसके नुकीले साइड में एक छोटा सा कट लगा लेंगे, ज़्यादा बड़ा कट ना हो। और अब इसे मैंने चेक कर लिया है, ये बिल्कुल सही साइज का है। और अब एक तवा गर्म करने रखेंगे गैस पर और उस पर स्टार्टिंग में ही बस एक बार एक पतली लेयर ऑयल या घी की लगा लेंगे और कोन को गोलाई में घुमाते हुए इस तरह से एक जाल जैसा बना लेंगे।
फ्लेम इसकी हमें लो टू मीडियम ही रखनी है और थोड़ी ही देर में ही सिक जाएगा और किनारे से उठाते हुए एक साइड से इसको रोल करते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। और ये देखिए रोल बनकर तैयार है। और अब इसे अलग प्लेट में निकाल लेते हैं और अब दूसरा रोल तैयार करते हैं। इसे भी देखिए इस तरीके से गोल गोलाई में घुमाते हुए जालनुमा बना लेना है। और थोड़ी देर बाद ही ये सिक जाएगा। और एक साइड से हल्के हाथों से केयरफुली इसको रोल करते जाना है। ये देखिए ये वाला रोल भी हमारा बन चुका है। और इसी तरीके से हम सभी रोल्स बना लेंगे। इन्हें बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता, ये बहुत जल्दी बन जाते हैं। ये देखिए कुछ रोल्स बनकर तैयार हैं और बचे हुए घोल से हम सारे रोल्स बना लेते हैं। और बच्चे तो इतने खुश हो जाएंगे इन्हें देखकर कि आपसे हर बार यही रोल्स बनाने की डिमांड करेंगे। ये देखिए इतने से घोल से इतने सारे रोल्स बनकर तैयार हैं। लग रहे हैं ना लाजवाब? आप जब भी इन्हें ट्राई करें मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रोल्स कैसे लगे। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.